नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Acharya Pramod Krishnam Congress के नेता और प्रियंका गांधी वाड्रा के महासचिव सलाहकार समझिए, उन्होंने बड़ा एक अटैक INDI गठबंधन में कर दिया है। और बता दें आपको, इस वक्त का सबसे बड़ा अटैक है पूरे टेन्योर में। देखिए, लोकसभा चुनाव की सरगर्मियां तेज हो रही है दर्शकों, और इस लोकसभा चुनाव के टेन्योर के समय ये जो अटैक है ये सबसे बड़ा बताया जा रहा है। आपको बड़ी खबर बता दें, Acharya Pramod Krishnam लखनऊ में हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री yogi जी से मुलाकात की है, यानी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से yogi आदित्यनाथ से Acharya Pramod Krishnam की एक सुखद मुलाकात हुई। उसके बाद उनसे पत्रकार ने पूछा, सर क्या कहेंगे INDI अलायंस के लिए? तो देखिए, ऐसा लग रहा है उनके भाव से कि जैसे कुछ दम ही नहीं है INDI अलायंस में, कुछ दम ही नहीं है, INDI अलायंस का वजूद खत्म हो गया है, भविष्य अंधकार में है। इसको लेकर देखिए क्या कह दिया। बड़ी खबर, कह रहे हैं INDI अलायंस की क्या बात करते हैं, गठबंधन जन्म लेते ही बीमारियों से ग्रसित हो गया। मुझे लगता है कि कोई अब गठबंधन है ही नहीं, बात ही उसकी नहीं करनी चाहिए। और देखिए, Acharya Pramod Krishnam पहली बार नहीं अटैक कर रहे हैं, हमेशा गठबंधन पर और Congress पर अटैक करते नजर आते हैं। उन्होंने यहां पर जिस तरीके से कह दिया, ऐसा लग रहा है कि बीमारी बताया। देखिए क्या कह दिया उन्होंने, कहा INDI गठबंधन का जैसे जन्म हुआ तो बीमारियों से ग्रसित हो गया, उसके बाद वो आईसीयू में गया। देखिए कैसे कड़ियां जोड़ रहे हैं। और मानना पड़ेगा Acharya Pramod Krishnam की तलखियां हमेशा इनके तेवर अलग नजर आते हैं। और देखिए, ऐसा कुछ नहीं है कि BJP में चले जाएंगे या फिर आज जाने वाले हैं कल जाने वाले हैं, लेकिन ये हमेशा उन बातों का विरोध करते हैं जो कि गलत इनके नजर में होता है।
देखिए, भारत एक लोकतांत्रिक देश है, भारत में एक लोकतांत्रिक व्यवस्था है, यहाँ न्यायपालिका है। न्यायपालिका के फैसले पर हमें भरोसा रखना चाहिए, हमें न्यायपालिका पर यकीन करना चाहिए, हमें विश्वास करना चाहिए और न्यायपालिका के फाइनल डिसीजन का इंतजार करना चाहिए। न्यायपालिका का जो फैसला होगा उसका स्वागत करना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए।
कोर्ट का ही आदेश था कि वहाँ पे पूजा अर्चना शुरू की जाए, लेकिन नहीं, उस आदेश को नहीं माना जा रहा, बार बार कोर्ट का दरवाजा खटखटाया जा रहा है।
इस देश में कोई नहीं है जो अदालत के आदेश को ठुकरा दे या ना माने। अदालत का आदेश मानना ही पड़ेगा और मानना चाहिए। हमें अपनी अदालतों पर भरोसा होना चाहिए।
सर, प्रधानमंत्री Narendra Modi पार किस तरह से देखते हैं?
अब प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं तो अब प्रधानमंत्री जी की जो क्रेडिबिलिटी है वो तो यही है ना, 2014 2019 उसके बाद। लेकिन चुनाव चुनाव है, जब चुनाव घोषित होगा तो उस पर बात करेंगे, अभी इस पर क्या टिप्पणी करूं।
सर, इंडिया गठबंधन को किस तरह से देख रहे हैं? एक तरफ ममता बनर्जी, इंडिया गठबंधन के कई दल टूटते हुए नजर आ रहे हैं, क्या लगता है सर कितना?
देखिए, मुझे लगता है इंडिया गठबंधन जैसी कोई चीज़ है नहीं। इंडिया गठबंधन का जो जन्म हुआ, जन्म लेते ही वो बहुत बीमारियों से ग्रस्त हो गया, फिर वो आईसीयू में चला गया, फिर वो वेंटिलेटर पर आ गया, फिर नीतीश जी ने उसका अंतिम संस्कार कर दिया पटना में। इंडिया गठबंधन बचा कहाँ है?
इंडिया गठबंधन मुझे नहीं लगता कि बचा हुआ है, इसलिए अब इंडिया गठबंधन नाम की कोई चीज़ बची नहीं है।
तो आ, सर सरकार बनी, Congress की सरकार आती है तो हम जाति जनगणना कराएँगे, आरक्षण में जो 50% की जो सीमा है वो उसको हटा देंगे।
देखिए, राहुल जी जो कह रहे हैं उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। उस पर टिप्पणी करने के लिए जयराम रमेश जी हैं, सुरजेवाला जी हैं और Congress के सभी वरिष्ठ मूर्धन्य नेता हैं।
अयोध्या धाम के बाद से ही ये और अटैकिंग मोड में नजर आ रहे हैं। देखिए क्या कह रहे हैं, जन्म लेते गठबंधन बीमारी से ग्रसित हो गया, उसके बाद वो आईसीयू में गया, आईसीयू के बाद वेंटिलेटर में चला गया और पटना में नीतीश जी ने तो अंतिम संस्कार तक कर दिया। देखिए कैसे आप, मैं चाहूँगी आपकी राय, कैसे लगे आपको इनके बयान कि अंतिम संस्कार पटना में नीतीश कुमार ने कर दिया। ये बात सच है दर्शकों की, गठबंधन का जो हश्र, जो हाल नीतीश बाबू ने किया, क्योंकि देखिए करता धरता वही थे, करता धरता तो वही थे, ये तो कोई इग्नोर करने वाली बात है ही नहीं। देखिए आपको मैं याद दिलाना चाहूंगी, नीतीश कुमार ही है जिन्होंने कहा था कि BJP से लड़ने के लिए हमें ताकत की जरूरत है, तो चलिए भैया सब लोग एक साथ अपने आप को बटोर लीजिए और हम लड़ते हैं भारतीय जनता पार्टी से। देखिए एक नीतीश कुमार बेबाक नेता हैं, वो अंदर कुछ मन में बात नहीं रखेंगे, उनको जो चाहिए था उन्होंने बोला, डिमांड करी, डिमांड करी तो वो डिमांड पूरी नहीं हुई और पूरी नहीं हुई तो उन्होंने गठबंधन से मुंह फेर लिया। और आपको याद दिला दूं, बैंगलोर की मीटिंग के बाद से ही नीतीश कुमार ने किनारा कर लिया था, एक बयान नहीं दे रहे थे, संयोजक बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो देखिए क्या हुआ, छोड़ गए गठबंधन, हो गए BJP के साथी, लेकिन अलग बात है पलटू राम कहे जाते हैं। खैर, तो नीतीश कुमार ने गठबंधन का अंतिम संस्कार कर दिया है, इस पर भी आप राय रखिए। ये कह रहे हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। अब आते हैं Rahul Gandhi के बयान को लेकर क्या कह दिया। देखिए गठबंधन में कोई जोर नहीं है, इसका तो खामियाजा गठबंधन भुगत रहा है। बड़े बड़े नेताओं ने कह दिया, देखिए BJP तो मजबूरी में कहेगी ही, चलिए कोई बात नहीं BJP, लेकिन ये आचार्य प्रमोद कृष्णम भी कह रहे हैं कि गठबंधन में कोई हवा ही नहीं है, कोई जोर नहीं है, भैया अंतिम संस्कार हो चुका है, वेंटिलेटर पर था, आईसीयू में था, मतलब ऐसे शब्दों का कौन प्रयोग करता है बताइए। और देखिए ऐसे में ही अब आप जनता की राय देखिए, कल प्रधानमंत्री ने इतना कॉन्फिडेंस में लोकसभा में भाषण क्यों दिया? प्रधानमंत्री की भाषण आपको याद दिलाना चाहूंगी दर्शकों की, उन्होंने कहा था कि एनडीए 400 पार और हमारी BJP 370 पार। उन्होंने कहा तीसरे कार्यकाल में जो पहले तो गड्ढे भरे भैया, पहले कार्यकाल में गड्ढे भरे Congress के, सेकंड कार्यकाल में नींव रखी और थर्ड कार्यकाल में भारत के भविष्य को सुनहरा बनाएंगे। तो अब यानी कि पीएम Modi कमर कस के तैयार हैं। There is no if and but that he is not going to be prime minister. और देखिए इसी वजह से प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi यहां बुलंद हैं, मजबूत हैं और खामोश भी नहीं है, बेबाक हैं। और यही वजह है कि गठबंधन में हवा जो है वो उल्टी चलती दिखाई दे रही है। आपको मैं याद दिलाना चाहूंगी, ये वही इंडिया गठबंधन है जिसने अपना नाम दिया इंडिया, लेकिन काम इनके इंडिया वाले नहीं हो पाए हैं, ऐसा BJP कहती है। तो BJP के नेताओं ने इसको कहा INDI अलायंस, पीएम Modi ने कहा घमंडिया गठबंधन। और आज देखिए बिल्कुल नेस्तनाबूद जिसको कहते हैं वो BJP कर गई। आपको मैं बताऊंगी क्यों नेस्तनाबूद मैं कर रही हूं, शब्दों का प्रयोग मैं क्यों, क्यों कर रही हूं ऐसा। देखिए आप चले आइए पश्चिम बंगाल में दर्शकों, पश्चिम बंगाल में there is no alliance with Congress, Aam Aadmi Party का इधर पंजाब में आ जाइए, पंजाब में Congress के साथ कोई आम आदमी पार्टी का कोई तालमेल नहीं, पश्चिम बंगाल में टीएमसी का Congress से कोई तालमेल नहीं। तो भैया कहीं तो तालमेल हो, किसी राज्य में तो तालमेल हो। मजबूरी में आप आम आदमी पार्टी के जैसे अरविंद केजरीवाल मुश्किल में फंसे हैं, तो कई ऐसे Congress के नेता हैं जो अरविंद केजरीवाल को बिल्कुल देखना पसंद नहीं करते, जैसे शीला दीक्षित जी की बे, के बेटे संदीप दीक्षित जी, क्यों पसंद करेंगे? आपने उनकी इतनी महान मां पर इल्जाम लगाए। देखिए कोई भी बात हो, Congress की लीडर वो अच्छी रही है, भले वो Congress में थी, लेकिन देखिए शीला दीक्षित जी ने काम अच्छा किया। आज दिल्ली चमक रही है तो उनके वजह, वजह से चमक रही है। और अगर केजरीवाल जी ऐसे बोल देंगे शीला दीक्षित भ्रष्टाचारी थी, मतलब देखिए आपसे तो कम भ्रष्टाचार की है, ऐसा BJP भी कहती है। BJP भी इवन शीला दीक्षित जी का सपोर्ट करती है और केजरीवाल को बुरा भला कहती है, क्योंकि केजरीवाल ने आते ही बिल्कुल दिखा दिया हम तो भैया लूटने आए थे तीन सौ रुपए की कमीज पहनकर। अब देखिए आते हैं, Congress पसंद नहीं करती है, लेकिन अरविंद केजरीवाल की शराब घोटाले में ईडी के समन से Congress को लगा अरे ये तो विपक्ष को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं BJP और पीएम Modi जी, चलिए भैया केजरीवाल का सपोर्ट कर देते हैं। मजबूरन में दिए गए बयान को इंडिया गठबंधन मजबूत नहीं कर पा रहा है और यही वजह है कि इंडिया गठबंधन टूट के कगार पर है। हर जगह इतर बितर आप देख लीजिए, इनके कोई नेता आपस में मिलते नजर नहीं आते हैं। पहले तो हमने देखा बहुत अच्छे से फोटोग्राफ्स निकलकर सामने आ रहे थे, खड़गे जी एक साइड, नीतीश जी एक साइड, लालू जी एक साइड, केजरीवाल एक साइड, ममता बनर्जी एक साइड, सोनिया एक साइड, लेकिन अब ना खड़गे बचे ना नीतीश बचे एक साथ। टीएमसी को तो छोड़ दीजिए, सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा जो कहते हैं कि उधम मचा रखा है ममता बनर्जी ने। मैं ऐसा इसलिए कह रही हूं, बार बार राहुल पर शिकायत, क्या कह रहे हैं, कुछ नेता फोटो सेशन कराने आ रहे हैं। आपको मैं आपको याद होगा कि Rahul Gandhi के भारत जोड़ो यात्रा को लेकर यहां ममता ने कहा था कि कुछ नेता फोटो सेशन करा रहे हैं। जो कभी मजदूरों को देखा नहीं, आज वो बीड़ी कारीगरों से मिल रहे हैं और यही वजह है कि Rahul Gandhi पर ममता का अटैक था। अब मैं आती हूं आचार्य प्रमोद कृष्णम पर वापस लौटना चाहूंगी। प्रमोद कृष्णम से पत्रकार ने पूछा कि सर आप क्या बोलना चाहेंगे Rahul Gandhi ने जो जातिगत जनगणना पर टिप्पणी की, तो कहा मुझे राहुल जी की बातों पर कोई टिप्पणी नहीं करनी है, वो करे जयराम रमेश, वो करे रणदीप सुरजेवाला। मतलब कि जातिगत जनगणना पर इनका सकारात्मक विचार नहीं था। अगर आचार्य प्रमोद कृष्णम का जातिगत जनगणना पर सकारात्मक विचार होता, उनके विचार, उनके तालमेल बैठती Rahul Gandhi के विचारों से, तो आज ऐसी बात वो करते नहीं नजर आती। यानी कि आचार्य प्रमोद कृष्णम ने, आप समझ जाइए, अपने आप को Congress पार्टी से किनारा कर लिया है विचारों में।
वैचारिक मतभेद है, यहाँ पर व्यक्तिगत मतभेद नहीं है, वैचारिक है, विचारों वाले मतभेद है। तो Rahul Gandhi पर ये जो टिप्पणी है ये कोई साधारण टिप्पणी नहीं है। प्रियंका गांधी को एक अच्छा बोलते कि अच्छी नेता है और ये कहते भी आचार्य जी कहते भी है कि Rahul Gandhi से बेटर प्रधानमंत्री या फिर विपक्ष की बड़ी लीडर प्रियंका गांधी है, लेकिन क्या पता क्यों सोनिया गांधी ज्यादा प्रमोट Rahul Gandhi को करती है in spite of Priyanka Gandhi. तो देखिए ये तमाम बातें आचार्य प्रमोद कृष्णम की थी। ऑलवेज अटैकिंग मोड में नजर आते हैं, हमेशा अटैकिंग करते रहते हैं, अटैक करते रहते हैं। इंडिया गठबंधन पर, Congress के अयोध्या ना जाने पर तो इतने ज्यादा भड़क गए थे कि चार दिन पहले ही अयोध्या पहुंच गए और वहां पर इंटरव्यूज में कोई डर नहीं, कोई भय नहीं, हमेशा ये कहते नजर आए कि अयोध्या ना जाकर राम जी को ठुकरा कर Congress ने सनातन का अपमान किया है, देश के भविष्य का अपमान किया है। सनातन ही देश है, राम जी ही हमारे देश हैं और राम जी से ही ये दुनिया चल रही है। तो आचार्य प्रमोद कृष्णम की बातें ये दिखाती हैं कि उनके वैचारिक मतभेद Congress पार्टी से जबरदस्त तरीके से हो चुके हैं। मैं चाहूंगी आपकी राय, क्या आपको लगता है कि वाकई इंडिया गठबंधन जन्म लेते बीमारियों से ग्रसित हो गया, उसके बाद आईसीयू में पहुंचा, उसके बाद वेंटिलेटर में पहुंचा और अब तो नीतीश जी ने अंतिम संस्कार कर दिया है? तो क्या आपको भी लगता है कि Acharya Pramod Krishnam सही कह रहे हैं? कमेंट कीजिए। बहुत शुक्रिया आपका।